हेलो मेरे पढ़ाकू बच्चों, वो बच्चे जो lockdown में घर पे बैठ के कुछ ना कुछ नया सीख रहे हैं, वो पढ़ाकू बच्चे हैं। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास टेंथ का सबसे आसान टॉपिक। इतना आसान कि आपको लगेगा यार ये टेंथ क्लास में क्यों है टॉपिक, कंस्ट्रक्शन। और कंस्ट्रक्शन मतलब अपने अपने ज्योमेट्री बॉक्स तैयार कर लीजिए, नहीं है तो ढूंढ के ले आइए, क्योंकि गर्मी की छुट्टियां हैं। आपने सोचा होगा अभी तो कुछ काम आएगा नहीं, काम आएगा। क्या क्या चीजें चाहिए हमको? स्केल, कंपास, प्रोटेक्टर और ज्योमेट्री केस। ज्योमेट्री केस नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, मगर हमारे पास तीन चार चीजें, ये मोस्ट एसेंशियल थिंग्स हमको जरूरी चाहिए। यस, तो अपने ज्योमेट्री बॉक्स ढूंढ के रखना, आज तो जरूरत नहीं है मगर नेक्स्ट लेक्चर में जरूर जरूरत पड़ेगी। ओके, आज मैं आपको सिर्फ समझा रहा हूं और अगली बार आपके पास ये सारी चीजें होनी चाहिए और उसके बाद हम खुद आपके पास आकर के बताएंगे कैसे कंस्ट्रक्शन करना है और कैसे full out of full marks लाने हैं, किसमें, कंस्ट्रक्शन के टॉपिक में। बहुत सारे बच्चों को क्या है, छोटी क्लासेस में कंपास चलाना नहीं आता है, किसी को डिग्रीज बनाना नहीं आता है, कोई दिक्कत नहीं है। हम इस टेंथ क्लास में ऐसा पढ़ेंगे कि आपके कंस्ट्रक्शन में पूरे में से पूरे नंबर, करेक्ट, सबसे आसान लगेगा आपको। ओके, तो आज मैं भी स्केल से स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले आता है कि कोई भी एक एंगल आपको दे दिया, कोई एंगल दे दिया, ये एंगल बना हुआ है, this angle is already with us. पूरे टेंथ क्लास के कंस्ट्रक्शन में अगर इसकी कोई दिल की खास, जिसको कहते हैं जरूरत वाली चीज, वो है कंपास से सेम एंगल ड्रॉ करना आना चाहिए। अगर आपको सेम एंगल ड्रॉ करना नहीं आता कंपास से, तो आपके टेंथ क्लास के ये तीन छोटे छोटे से टॉपिक अधूरे रह जाएंगे। यस, तो हम क्या सीखेंगे आज? हम सीखेंगे how to draw same angle using compass. ये का ये एंगल मेरे को यहां बनाना है, बाय the way मेरे को यहां बनाना है। अब मैं कैसे बनाऊंगा same angle without using D और प्रोटेक्टर? सबसे पहले क्या करेंगे, अपने कंपास को खोलेंगे और इस कंपास को इस कॉर्नर पॉइंट पे निडल रखेंगे, पेंसिल यहां रखेंगे और इसको घुमाएंगे। ये मैंने घुमाया, बाय the way ये आ गया। कैसे किया वापस देखो, ये किया। अब मेरे को इस पॉइंट पे चाहिए, तो इस पॉइंट पे मैं क्या करूंगा, पहले एक सिंपल लाइन ड्रॉ कर दूंगा। ये मैंने लाइन ड्रॉ कर दी, करेक्ट। अब इस लाइन पे मैं क्या करूंगा, जो मैंने ये कंपास खोला था उतना का उतना कंपास में यहां नीडल को रखूंगा और इस कंपास को ऐसे चलाऊंगा। तो ये ऐसे चलाते ही ये चल गया। बताओ पहली स्टेप समझ में आई?
इस कंपास के नीडल को यहां रखा, पेंसिल को यहां रखा, ऐसे घुमाया, जिस पॉइंट पे मेरे को एंगल चाहिए वहां नीडल रखी और लाइन से कंपास को। बताओ ये स्टेप क्लियर? अब क्या करना है, कंपास को छोटा बड़ा कर सकते हैं। ये कंपास को इस लाइन के बेस लाइन पे मैंने लिया, नीडल को लगाया और यहाँ पे लगा करके इसको एडजस्ट कर रहा हूँ ताकि मेरे को मेजर हो जाए what is the length of this arc. ये आर्क की लेंथ कितनी है, इसको आप आगे पीछे करके, मगर कंपास बहुत टाइट रहना चाहिए। ये मैंने मेजर कर ली इसकी लेंथ। अब मैं इसको यहाँ बेस लाइन पे लगाऊंगा और इसको मैं यहाँ कट कर दूँ। जो मैंने कट किया, अब मैं इसको स्केल से सिंपल ज्वाइन कर दूंगा। अब जो ये एंगल आया, कौन सा गिवन एंगल था A O B and the new angle is P Q R. These two angles are same to same. बताओ समझ में आया? जिसको ये एंगल समझ में आ गया, कम से कम जिनको नहीं आता है पच्चीस बार बना लेना। कितनी बार? पच्चीस टाइम्स। न्यूज़पेपर भी बना लेना, ओके। लेकिन ये चीज आनी चाहिए। अगर ये चीज आएगी तो हम आगे बढ़ेंगे। कर लेंगे आज प्रैक्टिस, पक्का डन। अब हम आगे चलते हैं। First to divide a line segment, कोई भी एक लाइन आपको दे देंगे। सपोज अ लाइन से seven point six centimetre, you have to draw a line of length seven point six centimetre. We want to divide it internally. इसके बीच में से टुकड़े करना चाहते हैं। अगर मेरे पास ये कोई स्केल है और मैं इसको बीच में से टुकड़े करना चाहता हूँ, किस रेशो में? Five is to seven. Five parts इधर रहने चाहिए, सेवन पार्ट्स इधर रहने चाहिए, या टू is to three, तो टू पार्ट्स इधर रहने चाहिए, थ्री पार्ट्स इधर रहने चाहिए। So suppose I want to divide this line segment in the ratio two is to three. Two plus three का टोटल कितना हुआ? फाइव। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, ए पॉइंट पर कोई भी एक एक्यूट एंगल ले लूंगा, any acute angle of your choice. It means without measurement simply put a scale and draw a line from A, by the way it is up to C, आगे तक जा रही है। What is the total of two and three? two plus three is five. It means I have to take five equal arcs starting from point A. A से कितने आर्क लेने हैं? फाइव। क्यों लेने हैं? क्योंकि टू और थ्री का टोटल कितना है? फाइव। अगर ये होता फाइव और सेवन तो मैं कितने आर्क लेता? फाइव प्लस सेवन ट्वेल्व। और अगर यही होता फोर एंड सेवन तो कितने आर्क लेता? फोर प्लस सेवन इलेवन। तो अभी मैं कितने लूंगा? Two and three, that is five. So starting from here, first arc, Again second arc, again third arc, again fourth arc, again fifth arc, without measurement. मगर इतने छोटे से चींटी जैसे नहीं लेने, थोड़े बड़े, ताकि कंपास इजीली घूम सके। बताओ क्या किया, फाइव आर्क्स ले लिए, नाम दे देते A one, A two, A three, A four, A five. These are the five arcs. Five means the last part. So join this A five with B. Now revision of how to draw the same angle using compass, जो हमने इससे पहले किया। This angle we want to make here on the point A two. क्यों? Two parts, three parts. So this angle we have to measure, put a compass like this, and the same same arc you have to put on A two. ये हमने A two पे same arc. Now we have to measure this arc. So put needle here, compass here, and put needle here, compass here. ये join कर दिया। Now draw line. This point is say B dash. So A B dash and B dash B are the two parts. This one is two and this one is three. कितना आसान, मगर कब आसान होगा? जब हमको बनाना आता होगा same angle. And how to check whether our construction is correct or not? Simply put D here, measure the angle. ये हमने एक मेजर किया, कितना डिग्री आया, यहाँ पर पुट करो, उतना ही डिग्री ये आना चाहिए सेम। तो D हमारा सिर्फ किस काम के लिए है? Only to recheck. Tenth class में D कभी भी कुछ काम नहीं आएगा, प्रोटेक्टर कुछ काम नहीं आएगा। Simply you will check the angles that these two angles are same, it means these two lines are parallel because these two are corresponding angles, so these two are parallel lines. कितना आसान। तो हम किसी भी लाइन के टुकड़े कर सकते हैं, उसको डिवाइड कर सकते हैं in the given ratio two is to three, five is to seven, four is to seven, whatever the length is given to you. कर लेंगे, गुड। हम इसके लिए एक अलग टॉपिक लेकर के आएंगे जिसमें हम आपको कॉपी पेन पे बनाना सिखाएंगे। तो आज तो हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ बोर्ड पे सिखा रहे हैं ताकि आप एक बेसिक नॉलेज ले लो, लेकिन एक्चुअल एक्सरसाइज हम किस पे करेंगे, कॉपी पेन पे करेंगे, using actual compass, actual scale. तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कल आपके पास ज्योमेट्री बॉक्स आप तैयार रखेंगे। कोई चीज नहीं है तो अरेंज कर लें, अपने छोटे भाई बहन से ले लें, नहीं है तो मार्केट से परचेज कर लें, बट ज्योमेट्री बॉक्स जरूरी है। कई बच्चे क्या करते हैं, बोर्ड एग्जाम है और कहते हैं सब पास पड़ोस वाले से लेते हैं, अरे जरा हमारा कंपास भूल गया मैं इसके। No, a soldier without a gun क्या होगा? यस, तो a student, a maths student without a geometry box, हमारी चीज हमारे पास होनी चाहिए, करेक्ट। सेकंड कंस्ट्रक्शन आता है to construct a triangle similar to a given triangle as per the given scale factor, यानी किसी ट्रायंगल को किसी फैक्टर से छोटा करना है या बड़ा बड़ा करना है, मगर सिमिलर होना चाहिए। सिमिलर का मतलब होता है उसकी साइड्स क्या होंगी, सेम ratio में, बड़ी हो जाएंगी या छोटी हो जाएंगी। अभी हमको दिया एक ट्रायंगल बनाने को। अब ट्रायंगल बनाने का मीन्स है आपका six class, seventh class, eighth class, ninth class का रिवीजन, इसलिए वो हम नहीं पढ़ रहे हैं। आपको ट्रायंगल बनाना आना चाहिए। कभी वो कह देंगे one angle is given two sides, कभी कह देंगे two angles are given, included side is given. सब तरह के क्वेश्चन जो आपने सिक्स से नाइन तक करे हैं। तो ट्रायंगल बनाना तो मैं मानता हूं आपको आता है, करेक्ट? नहीं आता तो एक बार प्रैक्टिस कर लेंगे। Now we want to reduce this triangle in the ratio three is to four, यानी ट्रायंगल को छोटा करना है। क्यों? क्योंकि थ्री बाई फोर का मीनिंग क्या होता है? It is less than one, इसका मतलब हमको छोटा करना है। अगर यही चीज होती फोर बाई थ्री, डिवाइड करो वन पॉइंट समथिंग, इसका मतलब ये बड़ा हो जाता वन से, तो ट्रायंगल को क्या करना पड़ता? बड़ा करना पड़ता। अभी हमको ट्रायंगल को क्या करना है? रिड्यूस करना है। So the greater number is four, so first we draw the same acute angle, कितना भी, without any measurement, and take the four equal arcs. ये लाइन बनाई हमने सपोज डी तक, and use the compass same as the previous article, but how many numbers? The greater number four. So here to make the four arcs, first same, second same, third same, fourth. कितने आर्क बनाए? फोर। क्यों बनाए four arcs? Because three is to four. अगर थ्री is to five होता तो कितने आर्क बनाते? फाइव। थ्री is to seven होता तो कितने बनाते? Seven. Whatever be the greater number, we have to take the number of arcs. Now join the last one. ये लास्ट वाले से मैंने इसको ज्वाइन कर दिया। अब this is the last one. We want to draw how many parts? Three parts we have to take out of these four parts. इन चार पार्ट्स में से हमको कितने पार्ट्स लेने हैं? Three parts. So this is say B one, B two, B three and B four. Out of four parts we want to take three, क्योंकि हमको छोटा करना है। So on this third part, same चीज जो हमने पिछले आर्टिकल में करी, we want to draw the same angle here on the third part. क्या करा? कंपास की नीडल यहाँ रखी, सेम आर्क सेम आर्क। अब इस आर्क को मेजर किया, उतना का उतना यहाँ कट किया। Now join These two lines must be parallel. It means these two angles are same. किससे बनाया? प्रोटेक्टर से। आप इसको चेक कर लेंगे। बनाया किससे? कंपास से। चेक किससे किया? प्रोटेक्टर से। These two angles must be same. अगर सेम नहीं है इसका मतलब something is wrong in your compass और something is wrong by taking the point. Correct? Now after getting this intersection line, say this point is C dash. On this C dash you have to draw again the same angle, this C. क्या करेंगे? कंपास के नीडल यहां लेंगे, ये घुमाया, वो same angle we want to make on C dash. So take the compass, same arc, जितना आर्क यहां घुमाया उतना आर्क यहां घुमाया। Now we have to measure this arc. ये मेजर किया, ये मेजर किया, कट किया और ज्वाइन कर दिया। These two lines must be parallel. It means these two angles must be equal. तो क्या करेंगे? प्रोटेक्टर लेंगे, इस डी को डिस्क यहां रखेंगे, एंगल को मेजर करेंगे, यहां रखेंगे, एंगल को मेजर करेंगे। These two angles must be same. Hence triangle A dash B C dash similar to A B C and it is now reduced in the ratio three is to four. Easy? थोड़ा ध्यान रखने वाली बात। कैसे? ट्रायंगल तो देंगे छोटा और क्या कहेंगे five is to three scale factor से आपको इसको बड़ा करना है। Why? Because five by three is more than one. Divide करके देख लो, नहीं आता है तो फाइव को थ्री से डिवाइड करेंगे तो one point something, one point six point something, it means it is more than one. तो अपने को क्या आइडिया मिल गया? इसका मतलब हमको ट्रायंगल को बड़ा करना है। मेथड is the same, थोड़ा सा change. Here it is five, it means we have to draw five equal arcs on any acute angle, say C B D. क्या लिया angle acute? C B D, बिना measurement. And how many arcs we have to draw? Greater number is five. It means we have to draw five arcs. So first we start with here one, two, three, four, five. क्यों फाइव आर्क लिए? क्योंकि ग्रेटर नंबर फाइव है। पिछली बार क्या था? थ्री is to four, तो कितने आर्क लिए थे? Four. Whatever the greater number, we have to take the total number of arcs. So here it is, we can write B one, B two, B three, B four, B five. This triangle is already three parts and we want to make it more up to five parts. इसका मतलब third part, this triangle we have to join with B three because it is already three parts triangle given to you. We want to increase the size of the triangle up to five parts. It means the same thing, ये एंगल को कंपास लगाएंगे, बी थ्री पर जो एंगल है same angle we want to draw on B five. जो बी थ्री पर एंगल है उतना का उतना बी फाइव पे बनाना है यूजिंग कंपास। ये लिया बी थ्री पर, कंपास घुमाया तो ये बन गया arc. The same without changing we have to put here on B five and draw this arc. अब क्या करते हैं, अब तो याद हो जाना चाहिए, इसको हम घुमा सकते हैं and we want to measure this length of the arc. ये मेजर कर ली और ये यहां लगा दी, करेक्ट, और ये कट। अब ज्वाइन this, आगे जाने दें, कब तक, जब तक कि C को हम एक्सटेंड करके कहां ले आएंगे, C dash पर। So this point is C dash. कितना आसान बताओ। थर्ड पॉइंट से एंगल लिया, these two angles must be same. Now use the protractor, measure करेंगे एंगल को, करेक्ट करेक्ट। इसका मतलब हमारा अभी तक का मेजरमेंट हंड्रेड परसेंट करेक्ट। अब इसके बाद जरा सा एक style, whatever angle is here at C we have to draw on C dash. तो कंपास को रखेंगे हम C पर और घुमा देंगे, उतना का उतना यहां घुमा देंगे। तो ये हमने घुमाया और इतना का इतना यहां ये घुमाया। अब क्या करते हैं, जो एंगल पहले से तैयार है उसका आर्क मेजर करेंगे और उतना का उतना आर्क यहां कट कर देंगे। Easy. Now using scale you can draw, we can draw. ये हमने ड्रॉ कर दिया। अब बताओ, ए को अगर हम आगे बढ़ा दें, this comes A dash. So A dash B C dash is the required triangle which is five by three times the previous one. यानी पहले वाला अगर थ्री टाइम्स था तो बड़ा वाला कितना हो गया, फाइव टाइम्स। तो scale factor is five is to three. बताओ, छोटे से ट्रायंगल को हमने बड़ा कर दिया। मगर इन सब की सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या आती है, जिसको कंपास से सेम एंगल बनाना आता है उनको आज के तीनों आर्टिकल समझ में आ जाएंगे। कौन सा? First, to divide the line segment, second, to construct a triangle means to reduce the triangle, and the third one to enlarge the triangle in the given scale factor. आज के लिए इतना काफी। ग्यारह पॉइंट एक एक्सरसाइज अपने आप से ट्राई करेंगे, वरना मैं तो बताऊंगा ही किस पर, कॉपी पेन पर, ताकि आप ज्योमेट्री बॉक्स को यूज करना सीख जाएं। नहीं आता है तो भी सीख जाएंगे, और आता है तो तो आज ही अपने आप एक्सरसाइज ग्यारह पॉइंट एक कर लेंगे। डन। चलिए, टेक केयर, मिलते हैं, मगर प्रैक्टिस करते रहिए। Good bye.